दोस्तों, आपने अगर थंबनेल देख के या वीडियो के टाइटल को देख के इस वीडियो के लिंक पे क्लिक किया है तो इसका अर्थ है कि या तो आप पूजा करते हैं या फिर आप किसी न किसी माध्यम से ईश्वर से जुड़े हुए हैं या ईश्वर में विश्वास रखते हैं। और आज मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने जा रहा हूँ, एक ऐसा तरीका बताने जा रहा हूँ जिससे आप अपने रोज़मर्रा के जो डेली रूटीन की आपकी पूजा पाठ है, जो ईश्वर की आराधना है, इबादत है, प्रार्थना है, जो भी तरीका है आपका, जिस भी माध्यम से आप ईश्वर से जुड़ते हैं, उन तरीकों में किस प्रकार कुछ थोड़े बहुत बदलाव करने से आपके जीवन में किस प्रकार चमत्कार हो सकता है, किस प्रकार एक बहुत बड़ा बदलाव हो सकता है, आज हम इस विषय पे चर्चा करेंगे। फ्रेंड्स, मेरा नाम है जतिन और स्वागत है आपका मेरे चैनल the Avdhoot Anand में। स्पिरिचुअलिटी रिलेटेड कंटेंट के लिए या जीवन की सत्यता से संबंधित कुछ विषयों पे चर्चा करने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं। मेरे वीडियोस को अपने फैमिली सर्कल, अपने फ्रेंड सर्कल्स में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, पूजा पाठ के पहले या ईश्वर से जुड़ने के पहले माहौल बनाना बहुत ज़रूरी है। एक ऐसा माहौल, एक ऐसा एनवायरनमेंट जो हमें ईश्वर से जुड़ने में हमारी मदद करे। इसीलिए पूजा के पहले आप स्नान कर लें। अपने नहाने के पानी में आप थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करें और कोई ऐसा फ्रेग्रेंट ऑयल या फिर गुलाब जल मिला लें ताकि आपके बॉडी की भी क्लेंजिंग अच्छी तरह हो सके। इससे आपकी बॉडी का जो स्ट्रेस है वो भी रिलीज होता है, जो आपको और अच्छे से एनर्जी को एक्सपीरियंस करने में मदद करेगा। इसके बाद अच्छे से तैयार हों, जिस भी तरह आप भगवान के सामने जाते हैं, जो भी वेशभूषा है आपकी, एक खुशी के साथ, एक विलिंगनेस के साथ कि आज मुझे कुछ अनुभव करना है, ऐसी भावना के साथ अब आप ईश्वर के सामने जाइए। पर ध्यान रहे, कोई भी मिलावट ना होने पाए, कोई भी मंत्र जप ना करें, कोई भी क्रिया ना करें जो प्रतिदिन हम करते हैं, जो हम रोज की पूजा में कोई गुरु मंत्र का पाठ करना, किसी ईश्वर का नाम जप करना, या जो भी आपका तरीका है, आज हमें उस पैटर्न को ब्रेक करना है। इसलिए किसी प्रकार की मिलावट ना होने दें, किसी प्रकार के तरीकों को जो आप फॉलो करते आ रहे हैं उन्हें फॉलो ना करें। आज एक दिन के लिए उससे ब्रेक लें और सिर्फ अपने शुद्ध अंतःकरण से ईश्वर से जुड़ने का हम प्रयास करेंगे। हमारे प्योर कॉन्शियस के साथ आज हम ईश्वर को एक्सपीरियंस करने की कोशिश करेंगे। अब आपको ईश्वर के सामने खड़े होके अपने मन के विचारों को, अपने शरीर को, अपनी बुद्धि को, सब कुछ जो आप अपने शरीर से संबंधित है, जो आपकी आइडेंटिटी से रिलेटेड है, उन सब को ईश्वर के हवाले कर दो। उन सब को जिस भी शक्ति की आप उपासना करते हैं उनके आगे समर्पित कर दीजिए।
क्योंकि अब आप सिर्फ एक नवजात शिशु के भांति उनके सामने खड़े हैं, जिसके पास ना कोई ज्ञान है, जिसके पास ना कोई विचार है, ना जिसके पास कोई विधि है, जिसे कुछ भी नहीं पता। क्योंकि करुणा तब ही बरसेगी जब आप एक नवजात शिशु बन जाएंगे, जिसे सब कुछ आता हो, जिसे बहुत ज्यादा ज्ञान हो, उस पर करुणा कैसे बरसाई जा सकती है? जिसे सब कुछ ही पता हो उसे कुछ कैसे बताया जा सकता है? इसलिए जो प्याला हमने भर लिया है इसे पूरा उलट दें, आज बहने दें और नई ऊर्जा को, न्यू एनर्जी को अपनी बॉडी के अंदर फ्लो होने के लिए रेडी रहें और ईश्वर से उन ऊर्जाओं के लिए प्रार्थना करें। भगवान के सामने खुद को सरेंडर करते हुए आप उनका नमन करें, उन्हें प्रणाम करें और उनका धन्यवाद दें कि हे प्रभु, आज आपने मुझे एक ऐसा मौका दिया है कि मैं कुछ नया अनुभव करने जा रहा हूं। इतने सालों से तो मैं वो विधि फॉलो करता आ रहा था जो शायद मेरे परिवार ने मुझे बताई, किसी गुरु ने मुझे बताई, हजारों साल पहले कोई किसी ने एक आरती या कोई मंत्र बनाया था, मैं उसी को बुदबुदाते, उसी को गुणगान करते हुए आ रहा हूं। पर हे ईश्वर, आज आपने मुझे मौका दिया कि मैं पहली बार कुछ अपना करने जा रहा हूं, क्योंकि आज मैं ऐसा देखना चाहता हूं कि क्या आपके और मेरे मध्य में कोई शक्ति बीच में है, या मैं खुद अकेले बिना किसी साधन के भी आपसे जुड़ सकता हूं। ऐसे विश्वास, ऐसी श्रद्धा के साथ आपको ईश्वर के आगे नमन करना है और जो आगे की प्रक्रिया मैं बता रहा हूं इसको आप फॉलो करें। और दोस्तों, ये बातें जो मैं आपको बता रहा हूं ये सिर्फ उस अवस्था की एक डेफिनेशन है। विचार, शब्द, सब कुछ आपका ही होगा। उस समय जो भी होगा वो आपको अपने अनुसार करना है। जो भी मन में आपके आए उसे बक दीजिएगा और मेहरबानी करके यहाँ पे बकने को गलत मत समझना, क्योंकि अगर मैं आपसे ये कहूं कि मन में जो भी आए उसे बोल देना, तो वो वहां पे बेईमानी हो जाएगी, क्योंकि बोलना बुद्धि का काम है। जब आप बोलना शुरू करेंगे तो आपकी बुद्धि का प्रयोग हो जाएगा। और आज के लिए अपनी बुद्धि का प्रयोग ना करें, सिर्फ जो आपके अंतःकरण की, जो आपकी चेतना की आवाज है उसे अपने ईश्वर तक पहुंचने दें। किसी प्रकार का बीच में बंधन ना लगाएं। जो जैसी बात आपके हृदय से निकल रही है उसे अपने ईश्वर तक वैसे ही व्यक्त करें। बहुत से लोग मैंने देखा है कि जब ईश्वर से बात करते हैं तो कुछ कह नहीं पाते, क्योंकि उनके पास उतने ज्यादा सम्माननीय या सम्मानजनक या सम्मान सूचक शब्द नहीं रहते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ईश्वर तो बहुत बड़ी शक्ति है और जैसा मैं दिल में सोचता हूं वैसी ही बात कह दूंगा तो शायद वो अभद्र लगे या शायद वो उतनी अच्छी ना लगे। जब तक आप अपने ईश्वर को अपने से अलग समझेंगे तब तक उनसे जुड़ना उतना ही मुश्किल है। बहुत ज़रूरी है कि पहले हम यह विश्वास रखें कि मेरे ईश्वर और मेरे बीच में कहीं कोई भेद नहीं है, हम दोनों एक जैसे हैं, क्योंकि मैं अपने ईश्वर की ही संतान हूं। इसलिए जैसे मन में विचार आए, जो भाव हो, उसे वैसे ही व्यक्त करें।
इसके बाद आपको ईश्वर का आवाहन करना है। ईश्वर को बुलाओ, इतनी जोर से आवाज लगाओ कि उसको आना पड़े। भगवान को बोलो कि आज तो आना पड़ेगा, आज मैं बिना किसी सहारे के आया हूं, आज मैं अकेला आया हूं, आज तो सिर्फ मैं और तुम हो, अगर कोई बात है तो आओ प्रभु, ऐसा कह देना, ये जो भी आपके विचार हो। इसके बाद इसी माहौल को और अच्छा बनाने के लिए आप भगवान की पंच पूजा कर सकते हैं। उन्हें धूप जला सकते हैं, उनके लिए आगे दीपक जला सकते हैं, कुछ गंध के लिए इंतजामात कर सकते हैं, कुछ भोग लगा सकते हैं। और अगर ये सारी चीज़ें ना भी हों तो मन से ऐसा विचार बनाएं कि आप ये सब ईश्वर को समर्पित कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास साधन हो। खैर, ये सब कर लेने के बाद ऐसा महसूस करने के लिए जागृत रहें कि ईश्वर आए हैं। इस अनुभव में कुछ ढूंढने मत लग जाना कि ईश्वर आएंगे तो क्या होगा, क्या मुझे कुछ रोशनी दिखेगी, कानों में कोई आवाज़ आएगी, हवा चलने लगेगी। ऐसा कुछ भी नहीं सोचना है हमें। बेहतर तो है कि अगर हम इस भाव में आस्था रखें और आगे बढ़ चलें। और क्योंकि अब आपने ईश्वर को बुला ही लिया है, वे आपके सामने खड़े हैं, आपके सामने प्रेजेंट हैं, तो अपने मन के विचारों को, अपनी भावनाओं को ही अपनी प्रार्थना बनाओ। जो इतने सालों से प्रार्थना करते आए हो, जिसमें शायद कुछ शब्दों के तो अर्थ भी हमें नहीं पता, उन्हें छोड़ के अपने मन के विचारों को मोती बना लो। उन मोतियों के बीच में अपने शब्दों की एक धागा डाल के एक माला पिरो लो। शब्द टूटे फूटे हो सकते हैं, पर ईश्वर को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ईश्वर सिर्फ सत्य को चाहता है, ईश्वर सिर्फ आपके भाव को चाहता है। जो भी आप अंदर से महसूस करते हैं उसे कह दें। जो इतने दिनों से दूसरों के विचारों पे चल रहे थे, कुछ भी कह रहे थे, जो शायद कभी आपने महसूस ना किया हो, उसे छोड़ के आज जो महसूस कर रहे हैं उसे कहने की कोशिश करें। अपने मन को खोल के ईश्वर से प्रार्थना करें, जो मांगना है मांग लें। और ईश्वर के सामने शर्माने की जरूरत तो बिल्कुल भी नहीं है, और अच्छा बनने की कोशिश तो बिल्कुल मत करना, क्योंकि अगर आप अच्छे हैं तो वह भी ईश्वर को पता है, और अगर आप अपने अनुसार बुरे हैं तो भी ईश्वर को पता है, क्योंकि ईश्वर एक तटस्थ अवस्था का नाम है। ईश्वर न्यूट्रल है, उसके लिए ना कुछ अच्छा है और ना कुछ बुरा है। इसलिए कुछ भी बनने का प्रयास ना करें, जो हैं वही होते हुए उसी को स्वीकार करते हुए अपने मन के विचारों को ईश्वर के आगे रखें।
एक घंटा, दो घंटा, दस मिनट जितना आपको उचित लगे, जब तक आपके मन की सारी बातें खत्म ना हो जाएं, आज कह डालो, क्योंकि ऐसा मानो कि आज ईश्वर तुम्हारे सामने बैठे हैं और शायद दोबारा मौका मिले ना मिले, जब तक वो हैं तब तक अपने मन की हर बात उनके आगे कह डालो। और जब अपने मन की हर बात आपने उनके आगे कह दी है तो शांति का अनुभव करें। ये उस शांति की मैं बात कर रहा हूं जो आपके भीतर से उपजती है, क्योंकि तुम्हारे मन की बात तुमने उस व्यक्ति के आगे, उस शक्ति के आगे कह दी है जो सर्वसमर्थ है, जो सब कुछ कर सकता है। तो फिर कोई चिंता नहीं, कोई डर नहीं। अगर भीतरी शांति महसूस हो, अगर मन में जो हलचल हमेशा चलती रहती है अब वो ठंडी पड़ गई हो, अब वो शांत हो गई हो, तो मन, बुद्धि और शरीर से रहित अब जो पदार्थ शेष बचा है, यानी तुम्हारी आत्मा, जो तुम स्वयं में खुद हो, जिसको अनुभव करने के लिए ये सारी माया, ये सारा प्रपंच जो हमने फॉलो किया है, इसे महसूस करने की, इसे अनुभव करने की कोशिश करो। भीतर एक छोटा सा डॉट है हमारे शरीर के बिल्कुल मध्य में, एक ऐसा पॉइंट है जो हमेशा स्थिर रहता है, सारी हलचल के आसपास, चारों तरफ कुछ ना कुछ, कहीं वाइब्रेशन हो रहा है, कुछ आवाज हो रही है, कोई मूवमेंट हो रहा है, लेकिन एक शक्ति, एक पदार्थ ऐसा है जो अचल है, और वही पदार्थ है जो हमारी असलियत है, जो कभी नहीं बदल सकता। उसे अनुभव करने का प्रयास करें, क्योंकि अब ईश्वर को तो आपने बुला ही लिया है, वह आपके सामने है, तो उनकी चेतना से प्रवाहित होने वाला जो अनुभव है, अब उसमें अपने शरीर को डुबोने का प्रयास करें। परम चेतना के प्रवाह को शरीर में उतरने दें। फिर जो अनुभव हो वो आप मुझे जरूर बताएं। मैं आपको शुभकामनाएं और बधाई अभी से दे रहा हूं, क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरह अगर आपने कोई भी प्रक्रिया से, किसी भी तरह से, किसी भी शक्ति की आराधना उपासना करी, तो अनुभव बहुत ही जबरदस्त होगा। ये जो जीवात्मा और परमात्मा के मध्य अब एक संबंध स्थापित हो गया है, इसी संबंध को अनुभव करने की प्रक्रिया को हम ध्यान कहते हैं। और दोस्तों, इसी अनुभव में, इसी ध्यान में जब तक आपके मन में कोई हलचल ना हो, जब तक आपका दिल करे, उसी स्थान पर बैठकर या जिस भी अवस्था में आप हैं, उस अनुभव को कंटिन्यू होने दें। ये आपका ध्यान है। आमतौर पे इंसान ईश्वर की पूजा पाठ करने के बाद, आरती कर लेने के बाद अपनी पूजा को समाप्त करता है।
पर जो योगी है, जो रिसर्च करना चाहता है, जिसके मन में प्रश्न है, जो कुछ पाना चाहता है, उसे इसी छोर के बाद, क्योंकि जब तुमने ईश्वर को बुला लिया, उसका सत्कार कर लिया, उसे नमन कर लिया, उसके सामने आरती कर ली, प्रार्थना कर ली, अब बचा ही क्या है? अब बचा है सिर्फ शेष अनुभव। जो मांगना था सब मांग लिया, जो कहना था सब कह दिया। पर आमतौर पे हम इसके बाद पूजा के कमरे से बाहर निकलते हैं और अपनी रोजमर्रा के जीवन में फिर से बिजी हो जाते हैं। पर आज ऐसा ना करें। आज इस अनुभव को थोड़ी देर महसूस होने दें। ऐसा देखें कि क्या होता क्या है इसके बाद, क्योंकि इसके अलावा जो अभी तक आप करते आए हैं वह सब भ्रम है, वह सब मिथ्या है। कहानी तो अब शुरू होगी। इसी अनुभव को ध्यान कहते हैं। इस ध्यान में डूबने की कोशिश करें और अगर डूब जाएं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, अध्यात्म से संबंधित, जीवन की कठिनाइयों से संबंधित अगर आपके कोई प्रश्न है तो आप फ्राइडे रात को 9 बजे जो मेरा लाइव सेशन होता है उसमें जुड़ सकते हैं। अपने प्रश्नों को लाइव चैट के माध्यम से मेरे तक पहुंचा सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि आपके क्वेश्चंस का मैं आंसर या तो लाइव सेशन में आपको दूं या फिर मैं उसके बाद वन ओ वन आपसे कनेक्ट करके आपको उनके आंसर्स प्रोवाइड करूं। इसके अलावा बाकी दिनों में भी मुझसे जुड़ने के लिए आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में है। मेरी कोशिश रहेगी कि जो भी आपके क्वेश्चन हैं या जो भी आपके जीवन की कठिनाइयां हैं, हरी कृपा से उनके लिए कोई ना कोई सोल्यूशन निकले। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।